नमस्कार दौस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूप चैनल में मैं प्रभात हम इस समय बात करना यह है तो अ विश्रेशडवाद की तो विश्रेशडवाद की तो विश्रेशडवाद क्या है किस तरह से उस पर किसका प्रभावपणा पास्चात दिकावर सास्त्र का तो हमारा जो साहित है वहाँ पे भारती कावर सास्त्र या उसके अंगो की चर्चा तो की गई कावर लक्षणों की चर्चा की गई उसके साहित में और भी जो चर्चा मिलती है वो हमें पास्चात दिकावर सास्त्र की मिलती है तो हमें उसका एक संचिफ्त ज्यान यहां पर होना चाहिए हमारे साहित्य को पढ़ने के लिए और जानने के लिए तो पास्चात्य सास्त्रल में हम सबसे पहले बात करते हैं एक दार्षनी की जिसका नाम था सुकराथ जिसका नाम था सुकराथ लगब 4.5 सा इसा पूर्व इनका जन्म हुआ और सुकराथ एक ऐसे रहती थे जो बहुत अलडवादी थे अगर हम बात करें वहां पे निराला की तो अपने साहित्य का जो निराला है वहां वहां का सुकराथ था और सुकराथ इस प्रकार के दार्शनिक थे कि वहां के लोगों को सिख्षा और ज्यान की बातें बताते थे और जो भी उनके मानक के अंतरकत आता था उसी को अपने मानकों में स्विकार करते थे, जो उनके मानक की परिदिक्यर द्रगत नहीं आता था, वे उसे निस्कासित कर देते हैं, सुक्रात के हिस्षिस्षे का नाम था प्लेटो, अगर हम बात करें सुक्रात के हिस्षिस्षे की प्लेटो की, तो प्लेटो का समय क्या है, चार सो सताइस से इसापूर्व यानि बीसी से और तीन सो सेटालेस बीसी तर यह इसापूर्व तक इसका समय रहा इसी में अगर हम बात करें तो इनके प्लेटो का भी एक सिस से वाता है जिसका नाम था अरस्तु क्या नाम था अरस्तू यानि अरस्तू के गुरू का नाम था प्लेटू तो यहां पे हम सबसे पहले किन की चर्चा करेंगे प्लेटो की क्योंकि काप्रे के सिध्धान्त के रूप में अगर मिला हमें सबसे पहले तो वहां पे हम बात करेंगे प्लेटो की प्लेटो के अलावा से पूर्व की बात करें तो प्लेटों के पूर्व में तीन सिध्धांग क्रिपाजित हो चुके थे, सबसे पहला प्रेणा, प्रेणा का सिध्धांग, दूसरा था अनुकरण का सिध्धांग और तीसरा था विरेचन का सिध्धांग, प्रेणा, अनुकरण और विरेचन ये ता यह थीर स्ऱ्द्धांतों को जन्म हो चुका था, जो प्लेटों के पूर्व, अगर हम प्लेटों के पूर्व की बात करें, तो वहाँ पर कुछ विद्ध्वानों के नाम आते हैं, जिसमें आता है नाम होमर & HR suficiente जैसे कुछ विद्वानों का नाम आता है जिसमें वहाँ पे उनकी चर्चा की जाती है तो इनहीं के द्वारा कुछ सिध्धान्त पहले से फ्रतिपादित हो चुके थे प्लेटो ने क्या किया यहाँ पे एक अनुकरण का सिध्धान्त फ्रतिपादित किया क्योंकि उस समय वहाँ पे एथेंस की इस्थिती बहुत धैनिय थी उस इस्थिती के रहते और सुकरात को जो उम्रेतुदर्द मिल गया था उन सारी चीजों ने प्लेटो के दिमाग को बहुत जग जोड दिया और उसी के माध्यम से एक दार्शनिक जन्म लेता है प्लेटो का ऐसा नहीं संभव हुआ और वह जगा चोड़ें करें उनको वह से जाना पड़ा अब हम बात करेंगे प्लेटो की सिध्धांत की सिध्धांत कौन सा है अनुकरण का सिध्धांत जैसका कि अनुकरण को समझाता है कि प्लेटो के द्वारा किस प्रकार से काभ की निशे, szetly काव में से कौन-कून सी चाछी जों का समावये दिज के लिए उत्तम है और किन का यहां पे आ यह है कौन-कौन सी चीज़ा है मि्थ्या है या जिन को काव के मात्यम से उनको काव को भाहर करदेना चाहिए राष्ट से इसलिए जा हम FEEL प्रत्य कावय का मूल जनक है प्रत्य क्या यानि आईडिया यहां पर हम बात करते हैं आईडिया की प्रत्य वह क्या है आईडिया और आईडिया क्या होता है प्लेटों ने सब से पहली अगर अपने सिधान्तम किसी सब्द पर किसी बात पर जोड़ दी तो वह किसे पर जोड़ दिया प्रत्य पर और यह आइडिया क्या है यह आइडिया है इस्वर के द्वारा प्रदक्त यानि इस्वर के द्वारा दिया हुआ इस्वर द्वारा और संपूर्ण जगत क्या है संपूर्ण जगत प्रत्यकाही अनुकरण है बहुत छोता सा पाइंट है बस उसे हमें समझना है और हमें प्ले प्रत्य यानि आईडिया वही सत्य है यही क्या है सत्य और जो संसार है संपूर्ण जगत है वह संपूर्ण जगत है प्रत्य का अनुकरण वो क्या है अनुकरण है अनुकरण किस चीज का प्रत्य का यानि यह जो प्रत्य है आइडिया है क्या यह इस्वर के द्वारा बनाया गया आदर्स रूप है किसी वस्तु का एक उदाहर लेकर उसने समझाया पलन के मात्यम से उसने समझाया अब यहाँ में देखिए प्रत्य क्या है प्रत्य इस्वर के द्वारा बनाया गया रूप और परिवासित कर देते हैं यहाँ पे इस्वर के द्वारा बनाया गया आदर्स रूप यह क्या है य ये ही प्रत्य इसाप प्रत्य का अनुकरण्ट का Frit побर्ण करता है जो कवी ओर जो कलाकार है वह करता है अंउकर्ण यानि संपुन जगत का ही अनुकरण करता है जो कलाकार क्या करता है जो कलाकार है तीसरी इस्थिती में वो क्या करता है अनुकरड का ही अनुकरड करता है यानि क्या हो जाएगा यहां पे अनुकरड का अनुकरड का अनुकरड तो यहां इस्थिती कौन सी हो जाएगी यहां हो जाएगी त्रतिय इस्थिती और इसी को कहते है यहां पर प्रत्य अनुकरण का यह जो कलाकार की कविता है या कवी है वह क्या है अनुकरण का अनुकरण यह क्या है यह च्छाया है च्छाया किसकी है यह च्छाया किसकी हो जाएगी प्रत्य की जो इस्वर प्रदर्त है तो पहला अनुकरण यह हो जाएगा दूसरा अनुकर सबसे महली बाद अन्हों ने यह कही कि अगर इसवर करो बनाई गई वस्तु जो है इसवर करणा बनायी जो प्रतिमा यह या प्रतिरूप है जो आदर्स रूप है वह सक्य है current में सवर्व क्या हो जाएगी जिसुर कर दोरा बनाया गया प्रत्या आई लिए सक्य इसके बाद में जो उसका अनुकरण किया जाएगा वह क्या है? मिथ्या है. संपूर्ण जगत ही क्या है? संपूर्ण जगत ही मिथ्या है. और इस मिथ्या का ही अनुकरण है? वो क्या है? वो है कभी. यानि कलाकार की जो कार्न है, कलाकार का जो कर्म है, कभी का जो कर्म है, वह तीसरी इस्थिति है और यहां तीसरी इस्थिति यहां मिथ्या है और मिथ्या संसार के लिए हितकर कैसे हो सकती है सामाने सा यहां पर उधारन है सामाने सा सिधानत है अगर काव मिथ्या है तो वहां किसी के लिए लाभब्रद कैसे हो सकता है किसी व्यक्ति के लिए या समाज के लिए या राष्ट्र के लिए कैसे मिध्या कैसे सत्य हो सकती है या फिर मिध्या कैसे कारगर हो सकती है तो बहुत important point है कलाकार की इस्थिती क्या है? कलाकार या कभी की इस्थिती क्या है? मिथ्या है और इसी मिथ्या को समाज से बाहर कर देने का काम कौन करता है? प्लेटो और प्लेटो कहते हैं कि जो काव है वह संसार से बाहर कर देना चाहिए यहाँ समाज के लिए हितकर नहीं ह यह जन्म देता है, किसे जन्म देता है, यही जन्म देता है काम वासना को, किसको जन्म देता है, काम वासना को, मिध्या को, जूट को, दुराचार को, और इन्ही सारी स्थितियों के रहते, राष्ट गुलाम हो जाता है, यहां का जो युवावर्ग है, यहां का जो सक्ती है, वहां छीड हो जाती है इसी लिए वहां राष्ट से बाहर हो जाना चाहिए एक उदाहरण का प्रियोग किया गया प्रेटो के द्वारा प्रेटो के द्वारा एक उदाहर प्रियोग किया गया हम आपको यहां पर बताते हैं प्रेटो के द्वारा जो उदाहर जो उदाहर जो क क्या था एक पलंग इस्वर के द्वारा बनाया रूप इस्वर के द्वारा बनाया प्रत्य प्रत्य में कंप्यूज नहीं हो येगा ये क्या है आइडिया है इसकी चाया बढती है बढ़ाई पर इसकी चाया यहीं इमेजिनाईजयसन जो है ये बढ़ाई के द्वारा बनाया गया ठीक है क्या हो जाएगा ये बनाई के द्वारा बनाया गया है, इसके बाद में, क्या हो जाएगा, कउनुके द्वारा सब्दों के माध्यम से बनाया चित्र, सब्दों के मांधन से बनाया गया चित्रिया कभी की कर्म है अब यहां पर क्या हो गया तीम इस्थिया हो गई आप सभी को पर्लक्षित हो रही है सभी को दिख़्ी गोचर हो रही है तीन इस्थितियां कौन-कौन सी एक तो ये पलंका उदाहरण लिया गया ये पलंक के उदाहरण में क्या है सबसे पहले तो इस्वर के द्वारा गया बनाया गया पलंका रूप जो आदर्स रूप है और क्या है सत्य है सत्य है आदर्स रूप है बनाया गया इस्वर के दारा जो सत्य है सारभौमिक है यूनिवर्सल है दूसरा क्या बढ़ाई बनाता है तो क्या करता है ये बढ़ाई के द्वारा बनाया गया है तो इस्वर के द्वारा बनाया गया पलंक के रूप का क्या है ये रूप का क्या है यहाँ पे यह चाया है या अनुकरण है इस्वर के तारा बनाया गया पलन उसी का अनुकरण है यह चाया है यह क्या है बढ़ही के तारा बनाया गया और कमी क्या करता है कलाकार करता है क्या इस बढ़ही के तारा बनाये गये पलन का अनुकरण अर्थार अनुकरण का अनुकरण का अनुकरण और जो बात सकते ही नहीं, जो बात मिथ्या है, वह मिथ्या समाज के लिए हितकारी कैसे हो सकता है? पलंकि उदायन के द्वारा भी सित्ध करने का प्रयास करते हैं प्लेटो और यहां समाज के लिए हितकारी नहीं हो सकता तो इस परकार से उन्होंने कावे को समाज से दूर रखने का प्रयास किया और प्लेटो के द्वारा गर हम बात करें यहां पे क्या है एक मूख्य बात य है कि उन्होंने कहा को अहितकारी या राष्ट के लिए उपयोगी क्यों नहीं माना चार कारण पे कौन-कौन से पहले कारण पे यहां पे चर्चा करते हैं बहुत धिक कारण कि दूसरा उपयोगीतावादी पहला कौनसा कारण है बहुत धिक कारण है दूसरा कौन सा है उपयोगीतावादी है और तीसरा है भावात्मक कौन सा भावात्मक और चौथा है नैतिक कौन सा है नैतिक चार कारण दिये हुए है सबसे पहला बॉधिक कारण उपियोगितावादी भावात्मक और नैतिक बॉधिक कैसे हो क्या जब वह सत्य नहीं है सत्य नहीं है तो बुधि को किस प्रकार से संतुष्ट करेगा क्योंकि बुधि क्या चाहती है सत्य चाहती है इसलिए ये प्लेटो का जो सिधन्द है उसमें काव्वे का चाह जाया ये काव्वे से अहित्र किस प्रकार से पुरा है काव्वे को सवाज से दूर रखने के क्या कारण है ये उपियोगितावादी उध्थान नहीं कर रहा है राष्ट्र को संबोदित नहीं कर रहा है तो क्या होगा उपयोगिता वादी नहीं है काप। कॉंथा होती है संथाख होता है और यह सारी से कामभवना को जन्म देती है और यह काम भावना क्या है यह काम भावना यह भाव यह भाव समाज को दूशित करता है और यह दूशित होने के कारण वह भावातनक है इसलिए कावे समाज के लिए हितकारी नहीं है नैतिक वजनों से युगत नहीं है नैतिकता नहीं है इसलिए क्या हो जाएगा यह दूसरी चीज़ हम यहां पर आपको एक यह बताना चाहते हैं कि प्लेटो ने अगर कहा समाज में मनोरजन का साधन देखिए उस टाइम पर क्या था ड्रामा जो ड्रामा खेला जा रहा था वहां पर लगबर लगबर 20-20,000 लोग वहां पर कुछ ऐसे ड्रामा जिनको देखने के लिए उपस्थित होते थे यानि वहां पर ड्रामा होता था ड्रामा में दूसरी चीज होती थी संगीत, म्यूजिक और ये म्यूजिक क्या करता है बौद्धिक सक्ति प्रदान करता है मन को सांत करता है यानि मनस चेतना को प्रभावेत करता है इसलिए क्या उन्होंने कहा प्लेटो ने कहा कि यह संगीत और ड्रामा यह दो चीजें नैतिकता से पोर्ड होते हैं और यहां समाज में मनुरेजन का कारे करते हैं बौधिक चेतना को व्याप्त करते हैं इसलिए उन्होंने कहा कि यह जो अनुकरण का सिध्धान है जिसमें उ हम चर्टा करेंगे कि प्लेटो की रचनाय कौन कौन सी है यहाँ पे यौन कौन सी रचनाय है यौन सिंपोजियम बहुत इंपोटेंट है द्यान दिज़ेगा सारी रचनाय आपके पूछी गई है किसी ने किसी परिच्छा में आपके सभी रचनाय पूछी गई है रिपोब्ल कौन सी रचना, the Republic, मैंने कोशिस किया आप हैं अंग्रेजी में लिखने की, क्योंकि यहां से चारण अच्छे से हो सकता है, इसलिए मैंने कोशिस यहीं किया है, अगर किसी को दिक्कत हो रही है, तो मैं बोल रहा हूं, तो आप सुन करके समझ सकते हैं, सबसे पहली रचना है, यान, दूसरी है सिंपोजियम, तीसरी है रिपब्लिक, चौती है इस्टेट्स में, बहुत मोश्ट इंपर्टेंट, एक नहीं कम से कम पचास सो बार पर इच्छा में पूछा गया, दरलाउंस, कौन सी है, दरलाउंस, आक्वालाजी, और आखरी है क्राइटो, कौन सी, क्र तो यहाँ पर जितनी रजनाएं हैं, प्लेटो के माध्यम से जो रजी गई, बहुत इंपर्टेंट है परिच्छा के दर्श्टिकोर से, और आपको मैंने यहाँ पर सभी चीज़ें अच्छे से बताई, आप हमको जरूर बताईए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा ह अगर आपको अच्छा लग रहा है तो फटाफट जाकर के सबस्क्राइब बटन क्लिप करिए, बेल आइकान क्रस करिए और हमारे द्वारा दिये गए वीडियो का नोटिफिकेसन टाफ्त करिए, तो आप हमारे चैनल को जोईन कर सकते हैं टेलेग्राम पे, दूसरा आप हम में फेस्बूक पे रिवाइन कर सकते हैं, धन्यवाद